प्रश्रीक अल जी गर्मियां दे मौसम विच गरम हवा चल दिये जिन्नू आपा लू वी कहने यां और कई वारी किसे ना किसे नू लग जान दिये और जिन्नू लू लग जाए ओदा मू ते जबान सुकन लग पें दिये बार-बार उनू प्यास लग दिये हथा पैराच पसीना आजन्द है दिल कबरांद है ते कई-कई वारी ते बुखार भी चड़ जन्द है आज मैं तो अनू दस्सांगी लू तो बचा ते ओदे इलाज लई कुछ करे लू नू उसके लू लग जाए ते केरी यानि कच्छी अंबी दी चटनी बहुत फाइदे मन हुन दी है और इदे बनान दा तरीका भी बड़ा असान है कच्छी अंबी नू पानी च अबालो बाच ओदा छिलका उतार के ओदे गुद्दे दे विच जीरा तनिया नमक ते काली मिर्च मिला के उनू चंगी तरा मतलो फिर थोड़ी दरा होर पकालो ए चटनी लू दे रो है नाले कबज भी करती है वैसे लू दे विच इमली भी बड़ी फाइदे मंद होंदी है दो केंटे इमली नू पानी चुपी हो दियो फिर ओदे गुद्दे विच अपने स्वाद मताबक बूरा चीनी मिला के रोगी नू दे दियो लू दा असर ते काठी होई नालो दा मन मचलोना भी बंद हो जो लू वास्ते प्यास बड़ा फाइदे मंद होंदा है तुसी लू दे रोगी दियां कान पठियां पैरा दियां तलियां उत्ते प्याई दे रसे दी मालेश करो और स्वेरे शाम रूटी नाल प्याई दा सलाज नमक ते काली मेज पाके खाओ ते देड़े भी ना लगो जेकर किसे नू लू लग जाए ते अद्धे का पानी देविच पांच तुलसी दियां पतियां दा रसा मिला के नाली ओदे विच थोड़ी जी चीनली मिला के रोगी नू पला दियो ओदे नल लू दा सरकाट जाओ मैन नू उमीद है एन्ना को तो दूर रखोगे